इस मॉड्यूल में हम क्लास आर्थ्रोपोड फाइलम आर्थ्रोपोडा के Subphylum trilobitomorpha की सिग्निफिकेंस और उसके कुछ फीचर्स के बारे में देखेंगे। Trilobitomorpha, trilo Greek word, three lobes, three lobes यानी वो एनिमल जिसके अंदर थ्री लोब्स मौजूद हैं। अब ये किस फॉर्म में, लाइफ के किस पीरियड में ये डोमिनेंट थे? ये यूजुअली कैम्ब्रियन पीरियड जो कि 600 मिलियन ईयर्स अगो था, उससे लेके कार्बोनिफेरियस पीरियड जो कि 345 मिलियन ईयर्स अगो था, उस पीरियड के दरमियान ये ट्राइलोबाइट्स जो हैं ये अर्थ के ऊपर डोमिनेंट एनिमल्स थे। अब ये नॉर्मली क्रॉलिंग का प्रोसेस शो करते थे। क्रॉल करते हुए along the substrate they usually feed on annelids, mollusc and decaying organic matter. अब ट्राइलोबाइट्स की बॉडी की शेप क्या थी? ओवल भी थी, फ्लैटेंड भी, और they were divided into three longitudinal regions. अब जितने भी इनके बॉडी सेगमेंट्स थे वो एक दूसरे के साथ आर्टिकुलेट करते थे और आर्टिकुलेट करते हुए लोकोमोशन का प्रोसेस जो है वो शो करते थे। अब इनकी आर्टिकुलेशन की वजह से जो ट्राइलोबाइट्स है इनकी बॉडी रोल ओवर भी हो जाती थी। रोल ओवर होते हुए ये अपने सॉफ्ट बॉडी पार्ट्स को इस तरह से कर लेते थे कि they look like a ball, कि एक बॉल की शक्ल में भी हमें नज़र आ जाते थे। अब ज़्यादातर ट्राइलोबाइट्स हमें आजकल नहीं मिलते, इसलिए हम ये कह देते हैं कि ट्राइलोबाइट्स आर एक्सटिंक्ट नाउअडेज। अगर इनको देखना हो तो हम कैसे देखते हैं? फॉसल्स की शेप में, और ये फॉसल्स ज़ूलॉजी के म्यूज़ियम में आम तौर पर मौजूद होंगे। और ये उस पोजीशन में, जिस पोजीशन में इनको कैप्चर करके फॉसलाइज्ड किया गया, उस पोजीशन में ये आज भी हमें फॉसिलाइज शक्ल पे नज़र आएंगे। ट्राइलोबाइट्स की बॉडी की इंपॉर्टेंट फीचर इनके अपेंडेजेस भी हैं। अपेंडेजेस जो हैं they consist of two lobes या रेमाई, और उनको हम कहेंगे इस तरह के अपेंडेजेस जिसमें दो लोब्स हों उसको हम कहते हैं बाई रेमस अपेंडेजेस, यानी इनके अंदर ट्वाइस ब्रांचेस होंगी, कि दो दफ़ा इनके अंदर ब्रांचेस होंगी। इनर लोब जो है वो नॉर्मली वॉकिंग लेग के तौर पे इस्तेमाल होता है, और जो आउटर लोब है उसमें मौजूद होते हैं मुख्तलिफ़ किस्म के स्ट्रक्चर्स। ये स्ट्रक्चर्स स्पाइक्स भी हो सकते हैं, टीथ भी हो सकते हैं, and they are used for digging या स्विमिंग या as a gill for the gas exchange.
This is an important example of Trilobitomorpha, जिनको मैंने कहा ट्राइलोबाइट्स जो कि they are no more available on the earth, उसके लिए लफ्ज़ हम यूज़ करते हैं एक्सटिंक्ट। अब ट्राइलोबाइट्स हैं, ये इसके थ्री लोब्स हैं, वन टू थ्री। इसके बाद ये इसके मुख्तलिफ़ किस्म के लोब्स हैं, इसके साथ ये सेगमेंट्स हैं, ये बॉडी की शेप है। अब ये ट्राइलोबाइट्स जो हैं they are no more available, so they are only seen in the form of fossils that is available in different zoological collections, available in museums throughout the world.